हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों ये Vlookup Series की तीसरी वीडियो है। अगर आप Vlookup Series की पहले की दो वीडियो भी देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से उसे देख सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Vlookup के साथ Approximate Match की। Vlookup के अंदर हमारे चार आर्ग्यूमेंट आते हैं। तो जो हमारा फोर्थ आर्ग्यूमेंट होता है रेंज लुकअप, उसके अंदर हम दो ही वैल्यूज़ लिख सकते हैं, या तो हम एग्जैक्ट मैच लगा सकते हैं या हम Approximate Match लगा सकते हैं। अगर हम एग्जैक्ट मैच लगाते हैं तो हम फॉल्स या ज़ीरो लिखते हैं, और अगर हम Approximate Match लगाते हैं तो हम उसके लिए ट्रू या वन लिखते हैं। जो मेरी प्रीवियस वीडियो है उसमें मैंने आपको एग्जैक्ट मैच लगा कर दिखाया था, और इस वीडियो में मैं आपको Approximate Match लगा कर दिखाऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों ये मैंने एक example लिया है जिसमें मुझे स्कोर के बेसिस पे ग्रेड को पिक करना है। तो मैं इसमें आपको Vlookup लगाकर दिखाता हूँ। मैं ये वाली रेंज को सेलेक्ट करता हूँ, कॉमा टू। दोस्तों अभी मैंने इसके अंदर एग्जैक्ट मैच लिया है। मैं एंटर करता हूँ, मैं अपने फॉर्मूले को नीचे तक ड्रैग करता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा, इसने मुझे कई जगह पर हैश एन ए का एरर दे दिया। ये दोस्तों इसने इसलिए ही दिया कि हमारे पास बहुत से केस ऐसे होते हैं जहाँ पर हमारा एग्जैक्ट मैच वर्क नहीं करता, इसीलिए हमें इन जगहों पे Approximate Match यूज़ करना पड़ता है। क्योंकि जो हमारे स्कोर हैं वो कभी भी हम उसके लिए एग्जैक्ट फिगर सेट नहीं कर सकते, वो हमेशा एक रेंज के बीच में ही लाई करते हैं। जैसे कि अगर ज़ीरो से थर्टी थ्री के अंदर किसी के मार्क्स आए हैं तो हम उसे एफ ग्रेड देंगे, थर्टी फोर से फिफ्टी के अंदर मार्क्स आए हैं तो हम उसे डी ग्रेड देंगे। तो मैंने क्या करा, इस रेंज के अंदर जो भी सबकी स्टार्टिंग रेंज थी उसको एक अलग से कॉलम में लिख लिया। अब दोस्तों इससे मेरे को क्या बेनिफिट मिला, अगर मैं इस पर Approximate Match लगाऊंगा तो ये मुझे उसके बेसिस पे ग्रेड पिक करके दे देगा। मैं इस फॉर्मूले पे आता हूँ, एफ टू प्रेस करता हूँ और जो लास्ट में मैंने रेंज लुकअप ज़ीरो लिया था उसकी जगह मैं वन कर देता हूँ Approximate Match के लिए और एंटर करता हूँ। अब मैं अपने इस फॉर्मूले को नीचे तक ड्रैग करता हूँ तो आपने देखा कि इसने मुझे सारी वैल्यूज़ पिक करके दे दी। दोस्तों ये किस बेसिस पे वर्क करता है अब मैं आपको वो समझाता हूँ। जो भी मेरा स्कोर ज़ीरो से स्टार्ट होगा और थर्टी फोर से कम होगा उसके लिए मुझे एफ ग्रेड देगा। जो भी मेरा स्कोर थर्टी फोर या थर्टी फोर से ऊपर होगा बट वो फिफ्टी वन से कम होगा उसके लिए मुझे डी ग्रेड देगा। और ये इसी बेसिस पे आगे आगे चलता रहेगा। ऐसे ही जितने भी स्कोर एटी वन या एटी वन से बड़े होंगे उन सब के लिए मुझे ए ग्रेड देगा। और यही सेम चीज़ हम यहाँ पे चेक करते हैं। जैसे कि अगर थर्टी था तो इसने मुझे एफ दिया क्योंकि वो थर्टी फोर से कम था। ऐसे ही थर्टी थ्री पे भी एफ दिया, बट जैसे ही मेरा स्कोर थर्टी फोर हुआ तो इसने मेरी ग्रेड डी कर दी। और फिर जैसे हमारा फिफ्टी वन स्कोर था तो इसने मुझे सी दिया।
और फिर 70 पे इसने मुझे फिर से सी दिया क्योंकि वो 71 से कम था। और फिर 80 पे इसने मेरे को बी दिया क्योंकि वो 81 से कम था और 71 से ज़्यादा था, तो उसने मुझे बी ग्रेड पिक करके दी। और ये 90 पे इसने मुझे ए दिया क्योंकि वो 81 से बड़ा था। अब दोस्तों इसके अंदर एक दो चीज़ें हमें और याद रखनी पड़ती हैं। जो भी हम ये अपनी लुकअप रेंज देते हैं ये हमेशा सॉर्टेड ऑर्डर में होनी चाहिए। मैंने यहाँ पे पॉइंट्स में लिखा भी है कि लुकअप वैल्यू की जो रेंज होती है वो हमेशा सॉर्टेड ऑर्डर में होनी चाहिए, मतलब ये असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज होनी चाहिए एक तरह से। मतलब ऐसा हम नहीं कर सकते ज़ीरो के बाद हम 51 लिख दें फिर 34 लिख दें, ये हमेशा असेंडिंग ऑर्डर में ही अरेंज होनी चाहिए। उसके बाद दूसरा जो हमारा होता है पॉइंट वो ये है कि अगर जो हमारी फर्स्ट वैल्यू है उससे हम कोई लेस देन वैल्यू यहाँ पर Vlookup में डाल देंगे तो हमें हैश एन ए का एरर देगा। जैसे ज़ीरो से छोटी हमारी माइनस वन होती है, अगर मैं जैसे ही माइनस वन लिख के एंटर करता हूँ तो इसने मुझे हैश एन ए का एरर दे दिया। तो ये हमारे दो पॉइंट्स थे जो हमें इसमें याद रखने पड़ते हैं। मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों इसके अंदर एक और चीज़ होती है जो हमारा फोर्थ आर्ग्यूमेंट होता है Vlookup में। तो जैसे मैं आपको एक बार Vlookup लिख के दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो जो हमारा फोर्थ आर्ग्यूमेंट है उसके दोनों तरफ स्क्वायर ब्रैकेट लगे हैं। अगर हमारे फॉर्मूले में किसी भी आर्ग्यूमेंट में स्क्वायर ब्रैकेट लगे होते हैं तो उसका मतलब होता है कि इस आर्ग्यूमेंट को लिखना कंपलसरी नहीं है, हम इसे छोड़ भी सकते हैं। और Vlookup के केस में जो रेंज लुकअप है उसके दोनों तरफ स्क्वायर ब्रैकेट लगे हैं, यानी कि इसे लिखना कंपलसरी नहीं है। तो अगर हम अपने फोर्थ आर्ग्यूमेंट को छोड़ देते हैं तो वो बाय डिफ़ॉल्ट भी Approximate Match ही लेता है। यानी कि अब मैं अपने फॉर्मूले में आता हूँ और जहाँ मैंने लास्ट आर्ग्यूमेंट में वन लिखा था मैं उसे रिमूव कर देता हूँ और एंटर करता हूँ और अपने फॉर्मूले को नीचे तक ड्रैग करता हूँ। तो दोस्तों देखा आपने, इसने अभी भी मुझे सेम आउटपुट ही दिया। यानी Vlookup के अंदर अगर हम अपने फोर्थ आर्ग्यूमेंट को ड्रॉप कर देते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट वो Approximate Match ले लेता है। दोस्तों ये मैंने एक और example लिया है जिसमें मुझे कमीशन अमाउंट की एक रेंज दे रखी है और उस रेंज के हिसाब से मुझे कमीशन परसेंटेज कैलकुलेट करना है। तो मैंने इस केस में भी वही करा, जो मेरे कमीशन की रेंज का फर्स्ट अमाउंट था मैंने वो एक सेल में ले लिया और अब इसके बेसिस पे मैं VLOOKUP Approximate Match लगाकर कमीशन को इस सेल में पिक करवाऊंगा। तो मैंने Vlookup लगाया, मैंने लुकअप वैल्यू सेलेक्ट करी, उसका कॉलम Freeze करा, कॉमा टेबल एरे मेरा ये हो गया, मैंने इसको कंप्लीट Freeze करा एफ फोर से, कॉमा इंडेक्स नंबर मेरा सेकंड है, क्योंकि मैं Approximate Match लगा रहा हूँ इसलिए मैं लास्ट आर्ग्यूमेंट को ड्रॉप भी कर सकता हूँ, तो इसलिए मैं उसको लिखता ही नहीं, ब्रैकेट को बंद करता हूँ और एंटर कर देता हूँ। और मैं अब अपने इस फॉर्मूले को नीचे तक ड्रैग कर देता हूँ। तो दोस्तों इसने मुझे कमीशन पिक करके दिया।
जैसे 500 पे इसने मुझे 10% दिया, 2500 पे इसने मुझे 14% दिया। वो दोस्तों इसलिए दिया क्योंकि 2500 इस रेंज के अंदर फॉल करता है, जो कि 2000 से तो ज़्यादा है बट 3000 से कम है, तो इसलिए इसने मुझे 14% दिया। ऐसे ही अगर हम 5500 की बात करें तो इसने मुझे 20% दिया है। 5500 यहाँ पर आएगा जो कि 5000 से ज़्यादा है बट 6000 से कम है, तो इसलिए 20% एंड सो ऑन। तो दोस्तों ये होता है हमारा Vlookup का Approximate Match. तो जब भी हमारे पास कभी ऐसा केस आए कि जो हमारी लुकअप वैल्यू है वो हमारे रेंज लुकअप में एग्जैक्ट मैच ना करे, तो हम Approximate Match से भी अपनी वैल्यूज़ को पिक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आप इस वर्कबुक को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से इसे ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं।